हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका Banker Capsule में। आज हम डिस्कस करेंगे सेम mutual fund distributor के एग्ज़ाम के बारे में। ऑलरेडी दो वीडियो हम बना चुके हैं, अगर आप वीडियो नहीं देखे हैं तो दोनों वीडियो को जाकर के आप सबसे पहले देख लीजिए, उसके बाद ही ये वीडियो देखिएगा। एक एक करके एक एक पॉइंट हम सारा समझा रहे हैं। मेरा एक सीरीज चल रहा है Mutual Fund का, ये पूरा वीडियो अगर आप देख लीजिएगा, सिर्फ वीडियो देख कर समझ लीजिएगा तो आपको एग्ज़ाम में क्वालिफाई करना बहुत आसान है, आप इजीली कर सकते हैं। और एग्ज़ाम में क्वालिफाई करना ही सिर्फ हमारी मेंटेलिटी या हमारी सोच नहीं होनी चाहिए, आपको नॉलेज भी जानना चाहिए, क्योंकि अगर आप Mutual Fund का एग्ज़ाम दे रहे हैं that means आपको Mutual Fund सेल करना पड़ेगा, ठीक है। तो और आज के डेट में तो लोग कस्टमर या एज ए पब्लिक भी आपको खुद इतना नॉलेज होना चाहिए कि अगर आप डायरेक्ट भी Mutual Fund में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो इतना आपके लिए नॉलेज होना चाहिए कि क्या-क्या Mutual Fund होते हैं, क्या होते हैं, किस फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। तो उससे पहले हमको बेसिक चीज़ समझना ज़रूरी है, ठीक है। तो हम लोग डिस्कस करेंगे। ये वीडियो नंबर थ्री हो गया Mutual Fund का, दो वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं हम। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे लाल कलर का बटन होगा, ओके। उसके बाद अगर पूरा वीडियो देखिए, अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और दोस्तों के बीच भी शेयर कीजिएगा, जिनका भी Mutual Fund का एग्ज़ाम है उनको भी यूजफुल हो जाएगा, उनके लिए भी फ्रूटफुल होगा, वो भी एग्ज़ाम दे पाएँगे, अच्छे नंबर से क्वालिफाई हो पाएँगे। तो समय नहीं बर्बाद करते हुए हम बढ़ते हैं आगे की ओर। देखिए, सबसे पहले कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है Mutual Fund के स्ट्रक्चर्स के बारे में। The applications to SEBI for registration of a mutual fund is made by the sponsor and thereafter the sponsor invest in the capital of the AMC. Application to SEBI for registration of a mutual fund, मतलब Mutual Fund का रजिस्ट्रेशन जो होता है आपको पता है ये सेबी के द्वारा ही होता है। तो सेबी के पास जो एप्लीकेशंस दी जाती है is made by the sponsor, वो sponsor के द्वारा बनाई जाती है। उसके बाद क्या होता है, sponsor लोग जो होते हैं वो sponsor इन्वेस्ट करते हैं किसको, AMC के कैपिटल में। समझ गए, समझ में सब आ जाएगा धीरे धीरे, पेशेंस रखिए। Sponsor, अब sponsor के बारे में हम लोग क्या समझने की कोशिश कर रहे हैं। Sponsor should be carrying on business in financial services for not less than five years. अगर कोई Mutual Fund का sponsor बनना चाहता है या sponsor है तो उसको फाइनेंशियल सर्विस का जो बिजनेस होना चाहिए या फाइनेंशियल, कुछ फाइनेंशियल Business अगर उसका होना चाहिए तो वो पाँच साल से कम नहीं होना चाहिए। अगर पाँच साल से कम है तो वह sponsor नहीं बन सकता है। Clear. Sponsor should have positive net worth In all the immediate preceding five years. मतलब sponsor के पास Positive Net Worth होना चाहिए। Positive Net Worth का मतलब share capital plus reverse minus accumulated loss, मतलब Positive Net Worth होना चाहिए। मतलब जो भी उसका शेयर कैपिटल प्लस हुआ है, जो भी माइनस हुआ है, उसके इसमें पॉजिटिव होना चाहिए। मतलब सारे इमीडिएट प्रीसीडिंग फाइव इयर्स, मतलब पिछले पाँच साल से जो भी है वो सारा उसका पॉजिटिव होना चाहिए। The sponsor needs to contribute a minimum forty percent of the net worth of AMC. ये क्वेश्चंस को माइंड में रट जाइए, एक नंबर का क्वेश्चन ये जरूर से जरूर आता है कि sponsor को कितना, कम से कम कितना परसेंट कंट्रीब्यूट करना होता है AMC के नेटवर्थ में। तो sponsor को कम से कम फोर्टी परसेंट तो जरूर करना होता है, तभी वो sponsor बन सकता है, नहीं तो वो नहीं बन सकता है। Sponsors have to contribute a minimum of rupees fifty lakh और one percent of capital whichever is lower as initial contributions to the corpus of the mutual fund. मतलब किसी भी sponsor का जो पहला इन्वेस्टमेंट होगा, ये पहला जो उसका कॉन्ट्रीब्यूशंस होगा किसी भी Mutual Fund के कॉर्पस में, तो उस Mutual Fund का जो कॉर्पस है Mutual Fund का, उसको स्टार्टिंग अमाउंट जो उसका होगा वो कम से कम फिफ्टी लाख होना चाहिए, या तो एक परसेंट होना चाहिए कि उसका जो भी कैपिटल है। ठीक है, इजीली आप समझ गए होंगे इस चीज़ को। दूसरा, day to day operations of mutual fund is handled by the AMC. Already हम डिस्कस कर चुके हैं AMC क्या होता है, तो एसेट्स मैनेजमेंट कंपनी। इसका डे टू डे ऑपरेशन जो होता है Mutual Fund का, ये हैंडल किया जाता है AMC के द्वारा। The sponsor और the trustee if so authorized by the trust deed shall appoint the AMC with the approval of SEBI. मतलब sponsor या trustee ये सब जो होते हैं, ये सब Trust डीड को ऑथराइज करते हैं। अगर करते हैं तो सेल अपॉइंट द AMC, वो अब AMC को भी अपॉइंट कर सकते हैं, लेकिन किसके अप्रूवल से, तो सेबी के अप्रूवल से। उम्मीद करते हैं आपको पता होगा सेबी क्या है, ठीक है, security and exchange board of India, मतलब जो भी शेयर मार्केट वगैरह होता है इसको रेगुलेट यही करती है। क्लियर है कैपिटल मार्केट को। At least fifty percent of the directors should be independent director. कम से कम फिफ्टी परसेंट जो डायरेक्टर होगा वो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होना चाहिए। देखिए ये सब एक एक नंबर का क्वेश्चन है, ये सब सीधा पूछेगा आपको एग्जाम में कि कितना परसेंट डायरेक्टर जो होगा वो इंडिपेंडेंट होना चाहिए, तो फिफ्टी परसेंट डायरेक्टर इंडिपेंडेंट होना चाहिए। The AMC needs to have a minimum net worth of rupees fifty crore. AMC का, किसी भी एसेट्स मैनेजमेंट कंपनी का कम से कम नेटवर्थ जो होगा वो पचास करोड़ का होना चाहिए। क्लियर है। The appointment of an AMC can be terminated by a majority of the trustee और by seventy five percent of the unit holders.
मतलब कोई भी AMC का जो अपॉइंटमेंट है उसको टर्मिनेट किया जा सकता है, बंद किया जा सकता है अगर 75% से ज़्यादा उस, अगर उसके यूनिट होल्डर जो भी हैं, अगर 75% से ज़्यादा लोग अगर उसको बंद करने के लिए बोल रहे हैं तो वो बंद हो जाएगा। या फिर उनके जो trustee हैं उनका मेजोरिटी अगर ज़्यादा होगा बंद करने के लिए तो वो भी बंद हो जाएगा। Custodian is appointed by the trustee, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है कि custodian is appointed by trustee. Custodian को कौन अपॉइंट करता है? तो custodian को trustee अपॉइंट करता है। The role of the custodian is to safe keep the investments made by AMC. मतलब custodian का जो रोल होता है इज टू सेफ, सेफ होता है, कीप द इन्वेस्टमेंट। मतलब custodian का क्या रोल होता है? custodian से नहीं समझ में आ रहा है, कस्टडी करना। मतलब custodian का ये काम होता है कि आपके इन्वेस्टमेंट को सेफ तरीके से रखना जो कि AMC के द्वारा है, और also for tracking of the interest and dividend corporate action etcetera on the investment. और उसकी ये भी जिम्मेदारी बनती है कि वो आपके इन्वेस्टमेंट के ऊपर जो इंटरेस्ट आ रहा है या जो डिविडेंड है उसको वो ट्रैक करे। ठीक है। ट्रांसफ़र एजेंट क्या होता है? तो transfer agent is an agent of AMC to interact with the investor. Transfer agent जो होता है वो AMC का एजेंट होता है, एसेट्स मैनेजमेंट कंपनी का, जो कि इन्वेस्टर से इंटरेक्ट करता है। Transfer agent is also known as investor service centre. Transfer agent को ही हम लोग आईएससी भी कहते हैं, investor, investor service centre. Investors can buy units directly from TA और थ्रू डिस्ट्रीब्यूटर्स। इन्वेस्टर जो है ट्रांसफर एजेंट के थ्रू भी बाय कर सकते हैं यूनिट को, या फिर डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू भी बाय कर सकते हैं। डायरेक्ट प्लान और रेगुलर प्लान दोनों। Regular plan is costlier than director, direct plan. मतलब रेगुलर प्लान जो होता है वो डायरेक्ट प्लान के कंपैरिजन ज़्यादा कॉस्टलियर है। But customer gets better advice, लेकिन कस्टमर को अच्छी एडवाइस मिलनी चाहिए। इन्वेस्टर कंप्लेंट्स trustee, मतलब इन्वेस्टर का अगर कोई कंप्लेन होता है तो वो किसको कंप्लेन करेगा? Trustee को। Trustee का अगर कोई कंप्लेन होता है तो वो किसको करेगा? सेबी को। सेबी का कोई कंप्लेन होता है तो वो किसको करेगा? सैट को करेगा, S A T SAT. SAT क्या होता है इसको भी हम डिटेल में समझेंगे, फिलहाल इस चेन को आप समझ लीजिए। इन्वेस्टर कंप्लेन करेगा trustee को, trustee कंप्लेन करेगा सेबी को, सेबी कंप्लेन करेगा सैट को। अब समझिए, the trustee have a critical role in ensuring that the mutual fund complies with all the regulations and protect the interest of the unit holders. Trustee की, trustee क्या होता है? तो मतलब trustee का जो रोल होता है वो बहुत क्रिटिकल होता है कि ensuring that the mutual fund complies with all the regulations, सारे रेगुलेशंस को वो देखता है, and protect the interest of the unit holder, और यूनिट होल्डर्स यानी जो उसके इन्वेस्टर हैं उसके इंटरेस्ट को वो प्रोटेक्ट करता है।
क्लियर है? मतलब trustee की बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, वो सब कुछ को मैनेज करके चलता है। Investor can sue the trustee and not the trust. Investor जो है वो trustee जो होता है, trustee का मतलब आदमी, Trust का मतलब Trust ऑर्गेनाइजेशन। तो इन्वेस्टर जो है वो trustee को बोल सकता है, Trust को नहीं कुछ बोल सकता है। The sponsor will have to appoint at least four trustee. किसी भी Trust का अगर sponsor है तो sponsor जो है कम से कम चार trustee उसको अपॉइंट करना ही होता है। If a trustee company has been appointed, अगर कोई trustee कंपनी अपॉइंटेड होता है, then that company would need to have at least four directors on the board. उस बोर्ड में कम से कम चार डायरेक्टर भी होना जरूरी है। बाद में at least two third of the trustee directors on the board of the trustee company would need to be independent trustee. ठीक है, अब डायरेक्टर में जो है कम से कम टू थर्ड जो होगा वो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होना चाहिए। Not associated with the sponsor in any way. मतलब सिंपल सा लॉजिक आप समझ सकते हैं इस चीज़ को। दोबारा पढ़िए, नहीं समझ में आया ना, इस लाइन को अब दोबारा पढ़िए, इन्वेस्टर से लेके वे तक समझ में आ जाएगा। The trustee shall enter into an investment management agreement. Trustee जो होता है वो the trustee shall enter into an investment management agreement, इसको समझिए I M A. Trustee जो होता है मतलब जो trustee आदमी जो होता है वो इंटर कर सकता है इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट एग्रीमेंट में, किसके साथ, तो AMC के साथ, with the AMC. That will define the functioning of the AMC. वो डिफाइन करता है कि AMC का क्या फंक्शन है in making and managing the mutual funds investment बनाने में। Trustee appoint AMC and custodian. फिर यहाँ से क्वेश्चन बन गया कि AMC को कौन अपॉइंट करता है, trustee करता है। custodian को कौन अपॉइंट करता है, trustee करता है। ठीक है, अभी हम आपको बताए थे पिछले वीडियो में कि ओपन एंडेड फंड होता है, क्लोज्ड एंडेड फंड होता है। तो क्या होता है ओपन एंडेड फंड, क्या होता है ओपन एंडेड स्कीम, क्या होता है क्लोज्ड एंडेड स्कीम। तो बेसिकली ओपन एंडेड स्कीम्स जो होता है, open ended schemes do not have a fixed maturity. Open, देखिए ओपन का मतलब खुला हुआ, उसकी कोई फिक्स मैच्योरिटी नहीं होती है। You deal with the mutual fund for your investment redemptions. The key features is liquidity. इसका सबसे बड़ा बेनिफिट है क्या कि लिक्विडिटी इसमें इजी होता है, आप कभी भी इसको लिक्विडेट कर सकते हैं। You can conveniently buy और sell your units at N A V rate. मतलब एन ए वी से जो रिलेटेड प्राइस है उसके बेस पे आप कभी भी इसको खरीद सकते हैं, कभी भी इसको आप बेच सकते हैं किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम में। Investors can sell their units to the scheme through a repurchase transactions at a repurchase price which is linked to NAV. समझ गया, आप समझ गए होंगे, उम्मीद करते हैं बहुत आसान था। क्लोज्ड एंडेड स्कीम क्या होता है?
जस्ट इसका उल्टा समझ लीजिए कि क्लोज एंडेड स्कीम जो होता है उसका स्टेपुलेटेड मैच्योरिटी पीरियड होता है, एक मैच्योरिटी पीरियड होता है जिसको कि हम लोग क्लोज एंडेड स्कीम कहते हैं। ओपन एंडेड में कोई मैच्योरिटी नहीं होता, इसमें मैच्योरिटी होता है। You can invest in the scheme at the time of the initial issue and thereafter you can buy और sell the units of the scheme on the stock exchange where they are listed. Close ended scheme में क्या होता है कि जब इनिशियली लॉन्च होता है तो उस केस में आप इसको खरीद सकते हैं, ओके। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद, अ, स्टॉक एक्सचेंज में जब ये लिस्ट हो जाएगा, मतलब लिस्ट में आ जाता है, तभी आप इसको बाय कर सकते हैं या सेल कर सकते हैं। क्लियर है? इस चीज़ को ध्यान से समझिएगा, इस पर बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है कि SEBI has defined large cap, mid cap and small, small cap companies are as follow. Company basically तीन टाइप के होते हैं, large cap company, mid cap company, small cap company. Large cap company क्या होता है? तो फर्स्ट हंड्रेड कंपनी यानी टॉप वन से लेके हंड्रेड कंपनी जो होता है according to the full market capitalisation, उसको हम लोग कहते हैं लार्ज कैप। मिड कैप जो होता है वन हंड्रेड वन से लेके टू हंड्रेड फिफ्टी कंपनी तक जो होता है ये होता है मिड कैप। और टू हंड्रेड फिफ्टी फर्स्ट कंपनी से लेकर के जो होता है उसके बाद वो होता है स्मॉल कैप। इसके बारे में हम लोग डिटेल से समझते हैं। एक होता है मल्टी कैप फंड। तो मल्टी कैप फंड क्या होता है? Investing across large cap, mid cap, small cap stocks, the minimum investment. देखिए ये क्वेश्चन समझिएगा, हम क्लियर कट आपको समझा रहे हैं कि the minimum investment in the equity and equity related instrument shall be sixty five percent of the total assets. Simple सा लॉजिक पहले ये समझिए कि आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन आएगा कि मल्टी कैप फंड में कितना परसेंट टोटल एसेट्स का कितना परसेंट हम इन्वेस्ट करते हैं equity and equity related instrument में, तो sixty five percent. Large cap fund में कितना परसेंट हम करते हैं, तो एट्टी परसेंट। मिड कैप में कितना करते हैं, तो again sixty five percent. Large and mid cap fund ये अलग है, large and mid cap fund में कितना करते हैं, तो minimum thirty five percent and mid cap stocks में minimum thirty five percent of the total assets. Dividend yield fund क्या होता है, तो predominantly investing in dividend yielding stocks. Large cap fund, multi cap तो बता ही दिए थे। लार्ज कैप फंड कि लार्ज कैप फंड का मतलब होता है लार्ज कैप स्टॉक्स में हम लोग को इन्वेस्ट करना होता है। इसका जो मिनिमम इन्वेस्टमेंट होता है इक्विटी या इक्विटी रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट में वो आपका एट्टी परसेंट होता है, मतलब कम से कम आपको इतना इन्वेस्ट करना होगा। मिड कैप फंड में क्या होता है, इसका मिनिमम जो होता है वो सिक्सटी फाइव परसेंट का होता है, ऑलरेडी हम बता चुके हैं। Large and mid cap fund में क्या होता है, इन्वेस्टिंग इन बोथ लार्ज और मिड कैप है, तो इसमें लार्ज कैप में भी इन्वेस्ट करता है और मिड कैप में भी करता है। लार्ज कैप में भी थर्टी फाइव परसेंट और मिड कैप में भी थर्टी फाइव परसेंट इन्वेस्ट करता है, थर्टी फाइव थर्टी फाइव।
डिविडेंड यील्ड फंड में क्या होता है, तो ये प्रीडोमिनेंटली होता है इन्वेस्टिंग डिविडेंड के केस में, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि पूरा वीडियो हम आपको बहुत अच्छे से समझाए हैं, एक एक पॉइंट को हम डिस्कस किए हैं, वो भी हिंदी में, आसान भाषा में। उम्मीद करते हैं कि पूरा आपको समझ में आया होगा। अगर फिर भी कोई मन में डाउट रह जाता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, हम आपको दोबारा समझाने की कोशिश करेंगे। आप इस वीडियो को दोबारा फिर से जा कर के प्ले कीजिए या कुछ देर के बाद प्ले कीजिएगा, दो तीन बार देखिएगा वीडियो, आपको बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो पूरा वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए एक बार, लाइक करने से मोटिवेशन मिलती है, और दोस्तों के बीच भी शेयर कीजिए जिनका कि Mutual Fund का एग्ज़ाम है। और अगर चैनल पे अगर आप नए थे तो चैनल को ज़रूर नीचे लाल कलर का बटन होगा उसको दाब करके प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इसी प्रकार का कोई भी Mutual Fund का वीडियो हम डालें तो आपको पता चल जाए। नोटिफिकेशन बेल का बटन होगा उसको भी क्लिक कर लीजिए। अभी हम ऑलरेडी ये मेरा तीसरा वीडियो था Mutual Fund का, आगे फिर हम Mutual Fund का डिस्कस करेंगे। डिपॉजिटरी का भी वीडियो आने वाला है, आप सारा वीडियो देखिए। आपको nism के एग्ज़ाम में क्वालिफाई कराने की जिम्मेदारी हमारी, आप निश्चिंत रहिए। आप सिर्फ वीडियो देखिए और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।